ऐसा वैसा नहीं, मोटा वाला जुर्माना भरना पड़ेगा, लाखों करोड़ों रुपए का जुर्माना भरना पड़ेगा, इतना जुर्माना भरना पड़ेगा, कितना भरना पड़ेगा ये पूरी जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो आपको भूल कर भी तलाक का केस नहीं डालना है, अगर डाल भी चुके हैं तब भी ये नुकसान होने वाला है। तो पूरी कंप्लीटली जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तलाक के ऊपर प्रतिबंध कैसे है, क्या नहीं है, ये पूरी जानकारी मिलेगी। पर आपको करना क्या है, वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखेंगे तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी। और इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra. दोस्तों जैसा कि आप सभी को अच्छे से पता है, तलाक दो तरीके का होता है। एक तो होता है आपसी सहमति से तलाक और दूसरा होता है एक तरफा तलाक। तो आपसी सहमति से तलाक की तो आपको अच्छे से प्रक्रिया का पता है कि पति पत्नी दोनों सहमत होकर कोर्ट के अंदर फाइल लगाएंगे तो उनको तलाक मिल जाएगा। पर यहाँ पे जो एक तरफा तलाक की अपन बात करते हैं तो इसके अंदर एक लाइफ पार्टनर को तलाक लेना होता है और दूसरे को नहीं देना होता है। तो यहाँ पे जब एक तरफा तलाक के लिए अप्लाई किया जाता है तो आपने ये देखा होगा, चाहे पत्नी की ही गलती क्यों नहीं रही हो, अगर तलाक के केस के अंदर आके पत्नी H M S section 24 या फिर H M S section 25 का एप्लीकेशन लगाती है कि मुझे मेंटेनेंस मिलना चाहिए या फिर परमानेंट एलिमनी मिलनी चाहिए, तो बिल्कुल जब केस चलता रहता है तलाक का, तब पत्नी के लिए कोर्ट पति के ऊपर मेंटेनेंस लगा देती है, यानी कि केस चलते हुए पति को मेंटेनेंस देना पड़ेगा। ऐसा सिस्टम हो जाता है, ऐसा कानून है, ऐसा ऑर्डर हो जाता है। तो जब पति खुद भी तलाक का केस फाइल करते हैं तब भी पत्नी को तलाक का केस चलते हुए मेंटेनेंस देना पड़ जाता है। अब दूसरा, जब वो तलाक का केस पूर्ण होता है, खत्म होता है, उसका एंड होता है, चाहे रिजल्ट कुछ भी आए, तो उसके अंदर भी अगर पत्नी के द्वारा एलिमनी की डिमांड की जाती है तो पत्नी को परमानेंट एलिमनी देने का ऑर्डर पति को हो जाता है कि पति अपनी पत्नी को परमानेंट एलिमनी के रूप में इतना पैसा देगा। तो आपको अच्छे से पता है मेंटेनेंस का मतलब तो ये होता है कि हर महीने के हिसाब से जो पत्नी को पैसा देना पड़ता है वो मेंटेनेंस की श्रेणी में आता है, और परमानेंट एलिमनी के अंदर आता है एक मोटा पैसा, यानी कि एक मुश्त एक ही पैसा पति को देना पड़ता है, फिर बाद में नहीं देना पड़ता है। पति के द्वारा डाले हुए तलाक के केस के अंदर चाहे पति को तलाक मिले या फिर ना मिले, पर पत्नी को मेंटेनेंस या फिर एलिमनी तो मिलकर रहती है। ज़्यादातर मामलों के अंदर यही देखने को मिलता है। तो यहाँ पे पति का बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। पति तो गए हैं पत्नी से परेशान होकर तलाक लेने के लिए, पर पति के ऊपर एक भारी भरकम मेंटेनेंस लग जाता है, भारी भरकम एलिमनी लग जाती है। तो यहाँ पे पति का ही नुकसान होता है, पत्नी का कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो पति के द्वारा चाहे कोई से भी ग्राउंड के आधार पर Divorce का केस फाइल किया जाए, सिर्फ एक ग्राउंड को छोड़कर पति के ऊपर मेंटेनेंस एलिमनी तो लगकर रहती है। तो ये एक ग्राउंड कौन सा है जिसके आधार पर अगर पति के द्वारा Divorce का केस अप्लाई किया जाता है, Divorce का केस डाला जाता है, तो पति को बड़ी आसानी से Divorce यानी कि तलाक भी मिल जाता है और पति के ऊपर भारी भरकम मेंटेनेंस या फिर एलिमनी नहीं लगती है, यानी कि पूरी तरह से पति का फायदा हो जाता है, अन्यथा पति का नुकसान ही नुकसान होता है।
तो ये एक स्पेशल ग्राउंड कौन सा है जिसके आधार पे पति को बड़ी आसानी से Divorce यानी कि तलाक भी मिल जाता है और मेंटेनेंस या फिर एलिमनी भी नहीं लगती है? तो ये ग्राउंड है एडल्ट्री का ग्राउंड। अगर वाइफ अपने हस्बैंड के रहते हुए अन्य किसी पुरुष के साथ में फिजिकल रिलेशनशिप के अंदर है, सेक्सुअल इंटरकोर्स में है, तो इसे एडल्ट्री का ग्राउंड बोलेंगे। और इस बात का अगर हस्बैंड के पास में एविडेंस है, सबूत है, अगर हस्बैंड साबित कर सकते हैं कोर्ट के अंदर कि उसकी वाइफ एडल्ट्री के अंदर है और साबित वहाँ पे हो जाता है, तो हस्बैंड को इस ग्राउंड के आधार पे बड़ी आसानी से Divorce भी मिल जाएगा और इस ग्राउंड के आधार पे पत्नी को न तो मेंटेनेंस देना पड़ेगा और न ही एलिमनी देनी पड़ेगी। तो दोस्तों, इस एक ग्राउंड को छोड़कर अगर अन्य किसी भी ग्राउंड के आधार पे हस्बैंड के द्वारा Divorce का केस डाला जाएगा तो हस्बैंड के ऊपर एक मोटा मेंटेनेंस या फिर एलिमनी जरूर लगेगी, जो कई लाखों करोड़ों रुपए की हो सकती है, जुर्माने से कम नहीं होगी। तो ये जानकारी मैं आपको समझाना चाहता था। कई लोग क्या करते हैं कि गलतीवश या फिर किसी के बहकावे में आके Divorce का केस फाइल कर देते हैं, पर उनको इस बात की जानकारी नहीं होती है कि ये मेंटेनेंस या फिर एलिमनी पत्नी अगर डिमांड करती है तो वो पत्नी को देना पड़ सकता है, चाहे उनको Divorce मिले या फिर ना मिले। तो इस मैटर में फिर और किसी भी कानूनी मैटर में अगर आप मेरे से अधिक जानकारी लेना चाहते हैं, मेरे से फ़ोन के ऊपर बात करना चाहते हैं, तो व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, अपॉइंटमेंट बुक करवाइए। तो अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए जो और लोगों तक भी ये जानकारी पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।